हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल ITI GUIDELINE में। मैं हूं RAM VYAS YADAV और आज मैं फिर से आप लोग के लिए MCQ क्वेश्चन प्रोवाइड करवा रहा हूं, जो कि बहुत ही लाजवाब और शानदार क्वेश्चन, सभी इजी क्वेश्चन है, सभी विद्यार्थी आंसर दे देंगे। बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चन और इजी क्वेश्चन लेकर आया हूँ, जो कि nimi पैटर्न के आधार पर। बहुत सारे विद्यार्थी का कमेंट आ रहा था कि सर nimi पैटर्न पे क्वेश्चन लाइए, इसलिए मैं कंपटीशन लेवल का क्वेश्चन डाल रहा था। तो बहुत सारे विद्यार्थी का कमेंट आ रहा था कि सर nimi पैटर्न का क्वेश्चन लाइए, तो मैं nimi पैटर्न का क्वेश्चन शुरू कर दिया हूँ, जिससे कि फ़र्स्ट ईयर के विद्यार्थी, सेकंड ईयर के विद्यार्थी जिनका अभी ऑनलाइन एग्जाम नहीं हुआ, उनके लिए बहुत ही लाभकारी साबित होगा। तो आइए दोस्तों क्लास को शुरू करते हैं बिना टाइम गंवाते हुए। उसके पहले दोस्तों चैनल पे जो भी नए विद्यार्थी होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि सारा नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप उसका लाभ ले सके दोस्तों। तो आइए दोस्तों आज का क्लास शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन को और ऑप्शन को बढ़िया तरीके से पढ़िएगा, समझिएगा और आंसर दीजिएगा। स्टैंडर्ड स्टील रूल किस धातु का बना होता है? ऑप्शन आपका सामने है, stainless steel, carbon steel, mild steel, brass का। तो विद्यार्थी क्वेश्चन को और ऑप्शन को हम पढ़ेंगे, पढ़ते पढ़ते आप आंसर दे देना है कमेंट बॉक्स में, इसलिए कि मॉक टेस्ट है ये, आपको पता लगेगा कि हमें कितना क्वेश्चन याद है और कितना क्वेश्चन अभी याद नहीं है। इससे आपको ऑनलाइन एग्जाम में बहुत हेल्प मिलेगा। तो फटाफट आप लोग कमेंट में ज़रूर आंसर दीजिएगा, ये आप लोग से रिक्वेस्ट है। चलिए दोस्तों, तो राइट आंसर हमारा क्या होगा? स्टेनलेस स्टील जो बना होता है, इस सभी विद्यार्थी को पता होगा स्टेनलेस स्टील का। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर। यानी स्टैंडर्ड स्टील रूल जो हमारा बना होता है किसका होता है? स्टेनलेस स्टील का बना होता है, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन जो हमारा है, क्या क्वेश्चन बोल रहा है कि गुनिया के ब्लेड के नीचे अंडर कट रखा जाता है। यानी गुनिया किसको बोलते हैं? ट्राई स्क्वायर को बोलते हैं। हमारा ट्राई स्क्वायर जो होता है, जो वो किस तरह का होता है मैं आपको दिखाता हूँ। ट्राई स्क्वायर जो हमारा है इस तरह का होता है। इसमें यहाँ पे देखिएगा हल्का कट रहता है, 90 डिग्री के जहाँ पे होता है वहाँ पे हल्का कट रहता है, उसी को हम लोग बोलते हैं अंडर कट। तो अंडर कट को जो गुनिया बोलते हैं किसको? ट्राई स्क्वायर को। याद रखिए गुनिया बोलते हैं ट्राई स्क्वायर को। तो ट्राई स्क्वायर में जो अंडर कट रखा जाता है वो किस लिए रखा जाता है? ऑप्शन आपका सामने है, सुंदरता सुंदरता के लिए, सही मापन के लिए, जॉब पर कॉर्नर को स्थान देने के लिए, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा वह जॉब पर कॉर्नर को स्थान देने के लिए। यानी कोई भी जॉब को हम लोग 90 डिग्री से मापते हैं, तो ये जो हमारा एंगल बन रहा है इस एंगल को जगह देने के लिए लेवल में वो अंडरकट रखा जाता है। यानी ऑप्शन नंबर सी हमारे करेक्ट आंसर राइट आंसर भाई कि जॉब पर कॉर्नर को स्थान देने के लिए। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन जो हमारा है कि कैलिपर निम्न धातु के बने होते हैं, यानी कैलिपर कौन से मटेरियल का कौन सा धातु का बना होता है। ऑप्शन आपका सामने है, tool steel, carbon steel, mild steel, पीतल। तो किसका बना होता है दोस्तों? हमारा कैलिपर जो बना होता है, कैलिपर का फिगर भी आगे को देखने को आपको मिलेगा, तो टेंशन मत लीजिए। तो सबसे पहले जानिए कैलिपर किस धातु का बना होता है, वो हमारा बना होता है कार्बन स्टील का। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। कैलिपर जो हमारा बना होता है कार्बन स्टील का बना होता है। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन बोला जा रहा है कि जैनी कैलिपर को कहते हैं क्या? क्या है क्वेश्चन हमारा कि जैनी कैलिपर को क्या कहते हैं? जैनी कैलिपर यानी कहने का मतलब है हमारा कि जैनी कैलिपर जो हमारा होता है उसका और अन्य नाम है। एक तो हमारा जैनी कैलिपर हो गया और दूसरा जो हमारा उसका क्या नाम है, तो उसी का नाम पूछा जा रहा है। ऑप्शन आपका सामने है, transfer caliper, marking caliper, hermaphrodite caliper, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा हर्मोफ्रोडाइट कैलिपर। एक हमारा जैनी कैलिपर नाम है और एक उसी का नाम है हर्मोफ्रोडाइट कैलिपर, यानी ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन को चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन को ध्यान से देख लीजिए, उसके बाद मैं ऑप्शन को दिखाऊंगा आपको। क्वेश्चन बोल रहा है कि चित्र में दर्शित कैलिपर का नाम बताइए। देखिए आपके सामने क्या है कि कैलिपर का फिगर आ चुका है। कैसा कैलिपर होता है? कैलिपर भी बहुत तरह के होते हैं, इनसाइड कैलिपर होते हैं, आउटसाइड कैलिपर होते हैं, तो कैलिपर बहुत सारे होते हैं। तो आप अभी जो कैलिपर है हमारा इस तरह का मेन इसका पकड़ जो है ये जो हमारा यहाँ पे है, देखिए ये भाग जो है इस भाग से हम लोग पकड़ सकेंगे कि कौन सा कैलिपर ये है दोस्तों। तो आइए ऑप्शन की ओर हम लोग चलते हैं। ऑप्शन हमारा है जैनी कैलिपर, आंतरिक कैलिपर, ऑडले कैलिपर, वाहा कैलिपर। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा जो होगा ऑप्शन नंबर डी, बाहा कैलिपर, यानी इसी को बोलते हैं बाहा कैलिपर। थोड़ा सा इसको मैं नीचे कर दे रहा हूँ और फिगर को आप देखिए, इसलिए आंसर मैं बता दिया हूँ। वाहा कैलिपर इसको बोलते हैं। ये कौन सा फिगर है? बाहा कैलिपर। इसको हम लोग पता किससे करते हैं? ये दोनों पॉइंट से कि कौन सा कैलिपर हमारा है। यानी ध्यान रखिएगा कि जिस कैलिपर में कैलिपर जो हमारा इस तरह का होता है, जिस कैलिपर में अंदर की ओर मुड़ा हुआ हो वो हमारा बाहा कैलिपर बोलते हैं, यानी आउटसाइड कैलिपर बोलते हैं। यानी किसी भी चीज़ का अगर मेजरिंग करता है तो क्या करता है, देखिए बाहर का मेजरिंग करता है, इसलिए आउटसाइड कैलिपर इसको कहा गया है। ठीक है, कहीं कोई दिक्कत नहीं हो जाए, यानी बाहर का माप ये करता है, इसलिए हम लोग बाहा कैलिपर बोलते हैं, आउटसाइड कैलिपर इंग्लिश में बोलते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन जो हमारा है, क्वेश्चन को ध्यान से देखिए और पढ़िए और फिगर को भी देखिएगा ध्यान से। क्वेश्चन हमारा दिया हुआ कि चित्र में दिखाए गए जैनी कैलिपर में अंकित एक्स भाग का नाम बताएं। यानी कहने का मतलब है कि ये जो हमारा कैलिपर है कौन सा कैलिपर है, जैनी कैलिपर है। तो जैनी कैलिपर में जो हमारा ये भाग जो दिया हुआ है एक से जो दर्शाया हुआ है, ये हमारा एक से दर्शाया हुआ है इस भाग को, ये पॉइंट जो आया है, तो इस भाग का क्या नाम है, इसलिए नाम पूछा जा रहा है। इसमें दो भाग है, एक भाग तो ये है और एक भाग हमारा ये है। तो इसमें और सारे पार्ट्स हैं, एक पार्ट्स यहाँ हो गए, एक पार्ट्स यहाँ हो गए, तो सारे पार्ट्स को मैं बताऊंगा किन पार्ट्स को क्या नाम बोला जाता है। तो सबसे पहले पूछा जा रहा है अभी ये वाला भाग को कि इसका नाम क्या है। ऑप्शन आपका सामने है, adjustable divider point, vent leg, odd leg, एक ऑप्शन और नीचे में है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर जो हमारा होगा याद रखिएगा option number B correct answer, vent leg. यानी इसको क्या हम लोग बोलते हैं, वेंट लेग बोलते हैं, ठीक है। ये भाग जो हमारा हो गया वेंट लेग हो गया, इसलिए कि ये जो हमारा कैलिपर है, ध्यान से देखिएगा, ये जो हमारा कैलिपर हमारा है इस तरह से पॉइंट की ओर जो आया है और इस भाग में देखिएगा कि यहाँ से टर्निंग है, इसीलिए इसका वेंट लेग नाम रखा गया है दोस्तों। यानी ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों, वेंट लेग, ठीक है। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ये देखिए फिगर को बढ़िया तरीके से और क्वेश्चन को। चित्र में दिखाए गए गुनिया में अंकित एक्स का नाम बताइए। गुनिया देखिए, मैं इसी को आपको बता रहा था कि गुनिया किसको बोलते हैं, इसी को बोलते हैं। ये जो हमारा हो गया क्या हो गया, गुनिया हो गया, यानी ट्राई स्क्वायर इसको हम लोग बोलते हैं इंग्लिश में। अब बोला जा रहा है कि एक्स के भाग को नाम बताएं। इसमें भी दो भाग है, एक भाग तो हमारा ये हो गया और एक भाग हमारा ये हो गया, दो भाग इसमें है। तो दो भाग में दोनों का अलग अलग नाम है, इस भाग का अलग नाम है और इस भाग का अलग नाम है। तो पूछा जा रहा है कि हमारा एक्स जो दिया हुआ है उसका ब्लेड का उस भाग का नाम बताइए, इस भाग का नाम क्या है। तो आइए ऑप्शन की ओर हम लोग चलते हैं। स्टॉक, ब्लेड, वेंट लेग, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? हालांकि हमारे लफ्ज से, हमारे मुंह से पहले ही निकल चुका था, option number B correct answer, right answer दोस्तों। क्या है ये? हमारा ब्लेड है। इस भाग को हम लोग ब्लेड बोलते हैं और इस भाग को क्या बोलते हैं, चलिए आगे वाले क्वेश्चन में बताऊंगा। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन जो हमारा है क्या है, देखिए गुनिया का साइज लिया जाता है। क्या है, यानी गुनिया का साइज लिया जाता है, यानी कह रहा है कि ट्राई स्क्वायर का साइज लिया जाता है, कहाँ से कहाँ तक, स्टॉक की लंबाई से चौड़ाई तक। यानी गुनिया जो हमारा होता है किस तरह होता है, यहाँ से इस तरह आया और यहाँ से इस तरह गया, ये हमारा ट्राई स्क्वायर हो गया, इसी को बोलते हैं गुनिया। तो बोल रहा है कि गुनिया का साइज कहाँ से कहाँ तक लेता है, स्टॉक की लंबाई चौड़ाई से, ब्लेड की लंबाई चौड़ाई से, स्टॉक की आंतरिक सिरे से ब्लेड के अंतिम सिरे तक। यानी आप याद जान लीजिए कि इसको हम लोग तो क्या बोलते थे, ब्लेड बताए थे आपको मैं, और इसको जो भाग था स्टॉक बोलते हैं। दो भाग इसमें होते हैं, एक ब्लेड होता है, एक स्टॉक होता है। तो कहाँ से कहाँ तक हम लोग साइज लेते हैं। ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ उपयुक्त में से कोई नहीं। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा option number C, correct answer right answer, यानी स्टॉक के आंतरिक सिरे से ब्लेड के आंतरिक सिरे तक। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन जो हमारा है, ध्यान से पढ़िएगा और समझिएगा और आंसर दीजिएगा। अगला क्वेश्चन हमारा है कि किसी सरफेस की फ्लैटनेस और स्क्वायरनेस चेक करने के लिए निम्नलिखित में से किस इंस्ट्रूमेंट का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन आपका सामने है, गुनिया, vernier height gauge, slip gauge, bevel gauge. इसमें एक गुनिया जो दिया हुआ है वो तो ट्राई स्क्वायर आप लोग जान गए, एक गेज का भी दिया हुआ है यानी वर्नियर हाइट गेज, गेज भी होते हैं। गेज कैसे होते हैं मैं आपको दिखाऊंगा। स्लिप गेज, ऐसे गेज बहुत प्रकार के होते हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा, गेज बहुत प्रकार के होते हैं। तो सारा गेज के मैं बात बारे में बताऊंगा आपको। चलिए सीरियल ढंग से हम लोग तैयारी कर रहे हैं, तैयारी चलते करते चलें जिसमें कि एग्जाम में एक भी क्वेश्चन हमारा मिस न कर पाए और एग्जाम में अच्छे मार्कों से हम पास कर सके दोस्तों। तो चलिए क्वेश्चन को फिर से एक बार रिपीट किया जाता है इसलिए कि लेट हो चुका है। किसी सरफेस की फ्लैटनेस और स्क्वायरनेस चेक करने के लिए निम्नलिखित में से किस इंस्ट्रूमेंट का प्रयोग किया जाता है? तो राइट आंसर हमारा क्या होगा दोस्तों? राइट आंसर फटाफट आप लोग कमेंट कीजिए भाई, सभी विद्यार्थी फटाफट आप लोग कमेंट कीजिए। राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर ए, गुनिया यानी ट्राई स्क्वायर। और ट्राई स्क्वायर जानते हैं आप कैसा होता है, आप लोग को पता है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन जो हमारा क्वेश्चन में दिया हुआ है, चित्र में दर्शाए गए कैलिपर का नाम बताएं। देखिए एक कैलिपर और आ गया। मैंने कहा था कि कैलिपर बहुत सारे कैलिपर होते हैं, आउटसाइड कैलिपर होते हैं, इनसाइड कैलिपर होते हैं, स्प्रिंग जॉइंट कैलिपर होते हैं, सिंपल होते हैं, तो एडजस्टेबल होते हैं, बहुत सारे होते हैं इसमें आते हैं। तो हालांकि बहुत ज़्यादा भी नहीं आते हैं, इसमें ज़्यादा कुछ खास नहीं है। तो ऑप्शन आपका सामने है, फिगर को देख लीजिए एक बार आप अच्छी तरीके से। फिगर को सबसे पहले आप लोग देख लीजिए कि फिगर किस तरह का है। पॉइंट भी देखना बहुत ज़रूरी है, मायने रखता है। ये जो हमारा पॉइंट है, पॉइंट को भी सबसे पहले ध्यान दीजिए और इस पे ध्यान दीजिए। ये तीनों पे आप अगर ध्यान दे दिए तो आप ये चारों पे तो आप बता दीजिए कौन सा ये क्या टूल्स है।
तो आइए फिर हम लोग ऑप्शन की ओर चलते हैं। ऑप्शन हमारा है स्प्रिंग ज्वाइंट आंतरिक कैलिपर, फर्म ज्वाइंट बाह्य कैलिपर, जैनी कैलिपर, ऑडलिक कैलिपर। तो क्या राइट आंसर दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा, चलिए ऊपर नीचे मैं आपको क्लियर करके दिखा दे रहा हूँ। राइट आंसर, करेक्ट आंसर हमारा होगा स्प्रिंग ज्वाइंट कैलिपर। यानी मैंने पहले ही बताया था कि आप मुख्य रूप से इसको पकड़ लीजिए, आप बता दीजिएगा कि क्या है नहीं है। ये दोनों इसके में मुख्य चीज़ है। ये हमारा एडजस्ट करने के लिए है, घुमाने के लिए, आगे पीछे करने के लिए। इस तरह घुमाएंगे तो आगे पीछे हमारा होगा, और टर्निंग इस तरह लेंगे तो आगे पीछे दोनों तरफ मूव करेगा। और ये जो हमारा दिया हुआ है स्प्रिंग की तरह फिट है, जो कि हम लोग को आपका अंदर की ओर ले जाने में और बाहर की ओर ले जाने में दोनों में काम करता है दोस्तों, यानी स्प्रिंग ज्वाइंट कैलिपर। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन जो हमारा है कि दिए गए चित्र में इंजीनियर गुनिया के प्रकार को पहचानिए। ये जो हमारा गुनिया है, देखिए अंडरकट जो मैं उसमें दिखा रहा था, देखिए आ गया, थोड़ा सा मैं पीछे की रिवर्स ले चलता हूँ आपको। यहाँ पे देखिए ये भाग देखिए अंडरकट दिया हुआ थोड़ा सा है ना, क्या है, अंडरकट दिया हुआ है। तो इसी अंडर की बात वहाँ पे हो रहा था दोस्तों। तो दिए गए चित्र में गुनिया के प्रकार को पहचानिए, ये गुनिया के प्रकार को पहचानना है। ऑप्शन आपका सामने है, engineer square bevel edge stock सहित, इंजीनियर स्क्वायर स्टॉक सहित, इंजीनियर स्क्वायर फ्लेंज सहित, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा जो होगा ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर होगा दोस्तों, यानी इंजीनियर स्क्वायर स्टॉक सहित। ये जो हमारा है स्टॉक सहित है, इंजीनियर स्टॉक स्क्वायर स्टॉक सहित, ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है, फिफ्टीन क्वेश्चन का क्लास हो रहा है, इसलिए कि आपको भी याद करने में आसानी होगा, ज़्यादा आपके ऊपर भार नहीं पहुंचेगा और याद हो जाएगा आसानी तरीके से। पंद्रह क्वेश्चन आपके लिए कुछ नहीं है, जब तैयारी कर रहे हैं तो पढ़ रहे हैं तो। गुनिया के द्वारा किस कोण की चेकिंग कर सकते हैं? गुनिया के द्वारा किस कोण को चेकिंग कर सकते हैं, यानी ट्राई स्क्वायर के द्वारा हम लोग किस कोण को मापते हैं, किस कोण को चेक करते हैं। ऑप्शन आपका सामने है, thirty degree, forty five degree, sixty degree, ninety degree. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर जो हमारा होगा वो होगा नाइन्टी डिग्री, यानी ट्राई स्क्वायर से हम लोग नाइन्टी डिग्री एंगल मापते हैं। क्या है ट्राई स्क्वायर? ये है ट्राई स्क्वायर, इसी से हम लोग नापते हैं, इस पॉइंट से कि एंगल उसका मापते हैं, यानी सीधा हमारा है तो 90 डिग्री में, यानी 90 डिग्री उसे चेक करेंगे। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
अगला क्वेश्चन जो हमारा है, गुनिया का प्रयोग करते हैं, जो हमारा ट्राई स्क्वायर है उसका प्रयोग करते हैं, कहाँ प्रयोग करते हैं भाई? टूल रूम में, दर्जी कारपेंटर, लैब में, उपयुक्त में से कोई नहीं। चलिए बहुत ही आसान क्वेश्चन, इजी क्वेश्चन, ऑप्शन भी बहुत ही इजी शानदार क्वेश्चन भाई। तो फटाफट आप लोग कमेंट आना चाहिए, सही विद्यार्थी का, सही विद्यार्थी का कमेंट आना चाहिए क्या राइट आंसर होगा। तो भाई याद रखिए कि दर्जी कारपेंटर लोग जो है ट्राई स्क्वायर को ज़्यादा प्रयोग करते हैं, ठीक है। Option number B correct answer, right answer. आप टेलर के पास जाइएगा तो देखिएगा एल आकार का उसके पास बड़ा सा रहेगा, कपड़ा काटने के लिए रखता है। और कारपेंटर जो लकड़ी का काम करता है वो भी बड़ा सा लकड़ी का बना हुआ या फिर लोहा का बना हुआ वो रखता है, जिससे कि उनको 90 डिग्री काटने में बनाने में काम दे। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन जो हमारा है बहुत ही शानदार और इजी और लाजवाब क्वेश्चन है और हमेशा एग्जाम में पूछे जाने वाला क्वेश्चन है कि स्प्रिंग टाइप कैलिपर है। ऑप्शन आपका सामने है, आंतरिक कैलिपर, वाहक कैलिपर, जैनी कैलिपर, ए बी दोनों। यानी स्प्रिंग टाइप का, स्प्रिंग टाइप का कैलिपर, जो कैलिपर जो हम क्या बोले आपको, कैलिपर बहुत सारे कैलिपर हैं, तो उस कैलिपर में स्प्रिंग टाइप कैलिपर जो है कैसा कैलिपर होता है? आंतरिक कैलिपर होता है, आंतरिक माने इनसाइड कैलिपर होता है, बाहर कैलिपर यानी आउटसाइड कैलिपर होता है, जैनी कैलिपर या फिर ये भी दोनों। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? चलिए बहुत ही अगर समझे होंगे इसका पहले वाला क्वेश्चन में तो आप फटाक से बता दीजिएगा, मैंने इसलिए बता दिया था। तो राइट आंसर होगा दोस्तों ए और बी दोनों, यानी स्प्रिंग वाला जो ज्वाइंट में जो हमारा कैलिपर होता है इस तरह वाला में, तो वो इनसाइड भी होता है और आउटसाइड भी होता है, दोनों होता है, यानी ए आंतरिक और बाहर दोनों कैलिपर होते हैं। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ आज का लास्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। क्वेश्चन हमारा है कि दिए गए चित्र में कैलिपर का नाम बताइए। इस कैलिपर का नाम बताना है भाई, कौन सा कैलिपर है। आप ध्यान दीजिए पॉइंट को और बता दीजिएगा खटाक से। जब उस टाइम इस तरह आया था और उसका पॉइंट जो था इस तरह था मुड़ा हुआ, तो उसको हम लोग क्या बोलते थे? आउटसाइड कैलिपर, इसलिए कि ये दोनों भाग को मापता हो वो। और ये क्या कर रहा है, देखिए मैं सबको हटा करके क्लियर करके मैं बताता हूँ आपको। देखिए ये जो हमारा भाग माप रहा है, किधर का भाग माप रहा है, देखिए यानी अंदर का, ये बाहर इस पॉइंट पे नहीं है, इस पॉइंट को माप रहा है नहीं, अंदर के पॉइंट को माप रहा है। यानी हमारा ये जान लीजिए कि आंतरिक कैलिपर हुआ, यानी इनसाइड कैलिपर। देखिए ऑप्शन में है या नहीं है, थोड़ा सा कंफर्म हो लीजिए। जैनी कैलिपर, आंतरिक कैलिपर, आउटलेग कैलिपर, वाहक कैलिपर। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? आंतरिक कैलिपर यानी इनसाइड कैलिपर। क्या है? इनसाइड कैलिपर।
हमारा, यानी option number B correct answer, right answer दोस्तों। चलिए फिगर को भी एक बार फिर से मैं दिखा दे रहा हूँ। चलिए इसी के साथ दोस्तों आज का क्लास समाप्त होता है। Thanks for watching. जितने भी विद्यार्थी हमारे साथ बने रहें दोस्तों, वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो आप लोग लाइक जरूर कीजिएगा, कमेंट जरूर कीजिए आप लोग। मैं हमेशा आप लोग से बोलता हूँ कि आप लोग फटाफट सभी विद्यार्थी कमेंट करेंगे, मैं सभी का कमेंट पढ़ता हूँ और आप लोग कमेंट कीजिए, जिससे कि हमें और आगे उसी कमेंट से, उसी लाइक से शक्ति ऊर्जा प्रदान होती है। मैं और, और आप लोग के लिए प्रतिदिन क्वेश्चन वीडियो आप तक पहुंचाने का कोशिश करता रहता हूं दोस्तों। अगर आप लोग चुपचाप बैठ जाइएगा तो भाई हमें भी तभी मन लगता है जब आप हमारा साथ रहते हैं। आप हमारा साथ कैसे हैं? लाइक करके, कमेंट करके, शेयर करके, सब्सक्राइब कर करके। चलिए थैंक यू दोस्तों, बाय बाय। फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए आप लोग हमें। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।